इस चीज से रात में चहरा वाश कर लेना आपके चहरे से पसीना काला पन हटेगा चहरा साफ चमकदार और गोरा हो जाएगा सबसे ज्यादा काम हम अपने फेस के लिए या फिर हम अपनी स्किन केर के लिए गर्मियों के टाइम पर क्या करते हैं अपने फेस को क्लीन करते हैं ज्यादा से ज्यादा अपने चहरे को वाश करते हैं और इसके लिए अगर हम फेस वाश ज्यादा यूज करेंगे तो यह हमार फेस पर बिल्कुल भी ग्लो नहीं रहता दोस्तो अगर आप भी चाहते हैं अपने स्किन में नाच्रल ग्लो पाना या फिर अपने स्किन से चिपचिपाहट पसीने को कंच्रोल करना तो इसको ज़रूर बनाईगा इसके लिए सबसे पहले आपको करना ये है आपको चाहिए होगा पियर सोप पियर सोप जो होता है इसकी सबसे अच्छी बात ये होती है दोस्तो पियर सोप बहुत ही प्यार और जैंटल होता है साथी ये सभी स्किन को सूट भी कर जाता है ये 95 परतिश्रत ये ग्लिस्रीन से बना होता है और यह ज्यादा खार्श केमिकल इसके अंधर नहीं होता इसलिए हम यहाँ पर इस तरीके से ग्लिस्टेन सॉप या फिर पियर सॉप को यूज़ करेंगे अगर आप पियर सॉप भी यूज़ नहीं करना चाहते तो आप सो बेस बहुत ही इसली ऑनलाइन मिल जाता तो इसके लिए बस आपको क्या करना है आपको ग्रेट करना है पियर सॉप को मुझे बहुत ही अच्छा लगता है इसको यूज़ करना सो इसलिए मैं आप सभी से श्यार कर रही हूं इसको लिक्विट फॉर्म में या फिर इसको इसको इस तरीके से यूज़ करने से बहुत इसे पूरा एक बॉटल डाल देंगे रोस वाटर की जितना टाइम तक आप इसको ऐसे छोड़ेंगे उतना ज्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि गुलाब जल के अंदर जो एक बार से जोड़ेंगे उतना ज्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि गुलाब जल के अंदर जो हमने सोप डाला ही अच्छे से मेल्ट हो जाएगा अच्छे से मिक्स करें उसके बाद हमें चाहिए होगा ऐलोवेरा जल आपको यहां पर मार्केट वाला जल ही यूज करना है इसके अंदर एड़ करें आप एक चमच अलोवेरा जल और इसको अच्छी तरह से मिक्स करते जाएं जब तक कि यह पूरी तरह से लिक्विड फॉर्म में ना आ जाए दोस्तो यह एक ऐसा लिक्विड है जो कि दोस्तो यह एक ऐसा सलिशन है जिसको आप दो टाइम भी यूज कर सकते हैं सुबा में और रात में बेड टाइम में भी आप इसको यूज कर सकते हैं, फेस को गीला करके इस लिक्वीड को थोड़ा सा लेकर अपने फेस पर अपलाई कर लें और अच्छे से सर्कुलर मोशन में मसाज करें तो आप इसको किसी भी कंटेनर के अंदर स्टोर करके आपने फ्रिज के अंदर रखना है जिससे कि ये खराप ना हो आप इसको किसी भी ग्लास कंटेनर या प्लास्टिक कंटेनर के अंदर डाल दो और बस इसको स्टोर करके रखो तब भी जब भी यूज करना हो तब भी आप आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी हो अगर ऐसा है तो मेरी इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए टेक्या और बाबाई